Hi friends, I am Abhishek, welcome to my YouTube channel The Ocean of Shiksha. तो आज हम 11th December की जो भी इंपॉर्टेंट हेडलाइंस न्यूज़ है उसको डिस्कस करेंगे, जो कि जिसमें हम mainly national, international, science and technology, defence, banking, report, या आप जैसे इंडेक्स कह सकते हो, इंडेक्स, अवार्ड, स्पोर्ट्स, एनवायरनमेंट, जो भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो currentaffairs होते हैं उसको हम डिस्कस करते हैं। मेनली ये आपको वीडियो की लेंथ आपको 10 से 15 मिनट की देखने को मिल जाएगी। मेन पर्पस क्या है, इसमें हम मेनली हेडलाइंस न्यूज़ देखते हैं, शॉर्ट न्यूज़ डिस्कस करते हैं, इस टाइप में आप देख सकते हैं। इसका जो मेन रीज़न है ताकि अगर आपने करंट अफेयर कंप्लीट कर लिया है तो आप क्विकली करंट अफेयर कंप्लीट कर सकें, अगर रिवाइज कर सकें। अगर आपने करंट अफेयर नहीं देखा, मतलब करंट अफेयर कंप्लीट नहीं किया है तो आप कम टाइम में भी क्या कर सके, करंट अफेयर आप कंप्लीट कर सके। इसलिए हम इसमें क्या करते हैं, नो, अ, जो शॉर्ट न्यूज़ होते हैं उसको हम डिस्कस करते हैं। और यदि आपको ये न्यूज़ की पी, अ, पीडीएफ चाहिए, अ, नोट्स के फॉर्म में, तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप टेलीग्राम नहीं चलाते हैं तो आप व्हाट्सएप पे भी चैनल है, वहाँ पे भी आप, उम, वो ज्वाइन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का डिस्कशन। देखिए सबसे पहले हम बात करें तो यहाँ पे अभी न्यूज़ में आपको देखने को मिलेगा जम्मू कश्मीर फिर से अभी न्यूज़ में है। क्यों? क्योंकि देखिए अभी अमेंडमेंट बिल रखा गया है 2023 में जम्मू कश्मीर के अंदर जो इलेक्शन सीट है उसके रिजर्वेशंस के लिए। तो देखिए अभी बात करें तो जम्मू कश्मीर के अंदर जो अभी सीट आपको देखने को मिलेगा, जम्मू के अंदर अभी 43 सीट्स रखे गए हैं, पहले कितना था 37, और कश्मीर के अंदर आपको 47 सीट देखने को मिलेगा जो कि पहले क्या था 46। एडिशनली बात करें तो अभी जो 24 सीट है वो रिजर्व कर दिया गया है किसके लिए, जो पाक ऑक्यूपाइड वाला जो रीजन है उसके लिए। और जो इस-, जो उसमें भी देखिए अगर हम बात करें तो जो 2 सीट, अ, रिजर्व रखा गया है वो कश्मीर पंडित कम्युनिटी के द्वारा, और एक सीट डिज़ाइन किया गया है किसके लिए, जो पीपल हैं जो डिस्प्लेस्ड हैं कहाँ से, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर से। और पहली बार आपको देखने को मिलेगा कि 9 जो सीट हैं वो किसके लिए रिजर्व रखी गई है, schedule caste and schedule tribes के लिए सीट रिजर्व रखी गई है। तो इस वजह से अभी क्या है, जो जम्मू कश्मीर है वो भी आपको न्यूज़ में देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये आपका रिपोर्ट न्यूज़ बन जाता है। रिसेंटली अभी डब्ल्यू एच ओ के द्वारा एक रिपोर्ट पेश किया गया है, मलेरिया रिपोर्ट। तो क्वेश्चन ये आपसे पूछा जा सकता है, एक साइड ऑर्गेनाइजेशन और एक साइड जो रिपोर्ट है उसका नाम दे करके पूछ सकता है कि कौन सा ऑर्गेनाइजेशन किस रिपोर्ट को रिलीज करता है। तो देखिए अगर बात करें तो मलेरिया, मलेरिया जो रिपोर्ट है वो वर्ल्ड वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा क्या है, पब्लिश किया जाता है, रिलीज किया जाता है। तो अभी world bank sorry world health organisations के द्वारा अकाउंटेड किया गया है जो 66% मलेरिया है वो आपको कहाँ देखने को मिलेगा, जो मलेरिया का केस है वो आपको साउथ ईस्ट एशिया रीजन में 2022 में आपको देखने को मिलेगा। देखिए अगर हम बात करते हैं जो प्लाज्मोडियम जो वीवैक्स है के एरिया में ऑलमोस्ट कितना आपको देखने को मिलेगा, 46% क्या है जो ऑल केसेस है इस रीजन में आपको देखने को मिलेगा, यानी कि मलेरिया केस देखने को मिलेगा। मलेरिया केस की बात करते हैं तो जो रीजन था डिक्लाइन हुआ है अभी 76%, यानी कि आप 2000 में बात करो तो कितना था, 23 मिलियन था, लेकिन अब 2022 में कितना रह गया, 5 मिलियन रह गया है। तो अभी देखिए ये आपका क्या बन जाता है, एक रिपोर्ट न्यूज़ बन जाता है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछने के चांसेस ज़्यादा हैं। अगला न्यूज़ देखते हैं। देखिए यहाँ पे हम ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी के रिगार्डिंग में आपको न्यूज़ देखने को मिलेगा। रिसेंटली बात करें तो आईबीएम के द्वारा लॉन्च किया गया है एक कॉन्डोर क्वांटम कंप्यूटिंग चिप, किसके साथ देखने को मिलेगा, यानी कि 1121 सुपर जो कंडक्टिंग क्वांटम है उसमें आपको देखने को मिलेगा, जो कि अरेंज किया गया है किसमें, हनीकॉम्ब पैटर्न में। अब देखिए अगर हम बात करते हैं जो क्वांटम कंप्यूटर है, ठीक उसी तरीके से आपको देखने को मिलेगा जैसे कि आपका कॉन्डोर देखने को मिलेगा, जो कि हैंडल करेगा जो भी प्रॉब्लम्स है किसका, जो क्लासिकल कंप्यूटर्स के जो भी प्रॉब्लम्स है उसको हैंडल करेगा, या जो भी उसके जो चैलेंजिंग्स है या जो भी उसके इम्पॉसिबल है वो या जो संभावित है उसको क्या करेगा, सॉल्व करने के लिए करेगा, उसको हैंडल करने के लिए करेगा, उसी तरीके से जैसे आपका कॉन्डोर देखने को मिलता है। तो ये आपका क्या बन जाता है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का न्यूज़ बन जाता है। चलिए अगला न्यूज़ देखते हैं। देखिए अभी बात करें तो जो डॉक्टर महेश चंद्र रवि कुमार को क्या है रिसेंटली कर्मवीर का अवार्ड से सम्मानित किया गया है। देखिए बात करते हैं जो डॉक्टर हेमचंद्र रवि कुमार हैं उनके द्वारा रिसीव किया गया है जो कर्मवीर चक्र मेडल है एंड जो Rex Karmaveer global fellowship for contributions किसके लिए, जो फिजिकल एंड जो बायो साइंस या आप बात करो बायो साइंस और जो माइक्रो बायोलॉजिकल स्टडीज़ है उसके रिगार्डिंग में। और ये जो अवार्डेड है यानी कि ये जो अवार्ड है किसके द्वारा प्रेजेंटेड किया गया है, तो आई सी ओ एन जी ओ के द्वारा आपको देखने को मिलेगा, जो कि कोलेब्रेशन है किसके साथ मिलकर के, यूनाइटेड नेशंस के साथ। तो रिसेंटली ये आपका क्या बन जाता है, फिर एक अवार्ड न्यूज़ बन जाता है।
चलिए अगला न्यूज़ देखते हैं। अगला जो न्यूज़ है, बात करते हैं जो आसियान इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक और जो आपका यूएनडीपी है उसके द्वारा भी एक एमओयू साइन किया गया है। किसके लिए? एक सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट एशिया के अंदर में। एशिया के अंदर में जो सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए अभी क्या है, दो ऑर्गेनाइजेशंस ए आई आई बी यानी कि ASEAN infrastructure investment bank and UNDP के द्वारा मिलकर क्या है अभी एमओयू साइन किया गया, जो कि अगर हम बात करें तो दोनों के द्वारा ज्वाइंट एफर्ट लगाया जाएगा। इसका जो मेन उद्देश्य है यानी कि जो मेन एम है वो क्या देखने को मिलेगा, सपोर्ट प्रोवाइड कराना है जो नेशनल क्लाइमेट गोल है और जो 2023 के लिए जो एजेंडा है through the sustainable development financing उसको सपोर्ट प्रोवाइड कराना इसका क्या है अभी मेन मोटिव या मोटिव कह लो, उद्देश्य कह लो, एम या एम कह लो, वो आपको देखने को मिलेगा। अगला न्यूज़ देखते हैं। अगला जो न्यूज़ है अभी जो हमारी कंट्री के जो अभी current chief justice of India है डॉक्टर डी वाई चंद्रचूड़, उनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया है एक न्यू प्रेमिसेस जो कि सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल देखने को मिलेगा। कहाँ पे? मुंबई के अंदर जो ब्रांच है वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ से क्वेश्चंस निकलने के चांसेस क्या बन जाता है, अभी फिर से क्या है एडमिनिस्ट्रेटिव जो ट्रिब्यूनल है वो न्यूज़ में आ रहा है, तो ज़्यादा चांसेस बन जाएगा कि एग्जामिनर यहाँ से आपसे क्या है क्वेश्चंस पूछ सकता है। तो देखिए जो एग्जामिनर क्वेश्चन उठाता है वो मेनली क्या होता है, करंट अफेयर के ही बैकग्राउंड में जाकर के क्वेश्चन उठा लेता है। तो अभी किसके द्वारा इनॉग्रेट यानी कि उद्घाटन किया गया है, तो हमारी कंट्री की जो अभी current chief justice of India है यानी कि आपको देखने को मिलेगा कौन, तो डी वाई चंद्रचूड़ उनके द्वारा। जो ट्रिब्यूनल्स हैं जो क्रिएट करेगा जो एड्रेसेस यानी कि जो भी डिले होती है यानी कि जो भी देरी होती है या जो ब्लैक लॉग्स फेस करते हैं कोर्ट्स के अंदर, यानी कि उन्होंने जो न्यायिक बुनियादी है, न्यायिक बुनियादी ढांचे को देरी और पिछड़ाई के समान यानी कि सामना कर, करने के लिए जो केंद्र सरकार के समर्थन की सहारा उनके द्वारा भी की गई है। अगला न्यूज़ देखते हैं। देखिए जो अभी ग्लोबल हेल्थ है यानी कि जो I sorry A I I M S New Delhi वो क्या करेगा, को होस्ट करेगा किसको, तो global health conference with Shri Madhusudan Sai institute of medical science and research, जो कि कहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, कर्नाटका के अंदर देखने को मिलेगा। इसमें जो एफर्ट्स लगाए जाएंगे यानी कि जो श्री मधुसूदन साई इंस्टीट्यूट है वो इम्प्रूविंग करेगा जो भी हेल्थ केयर कैपेसिटी है और एफोर्डेबिलिटी प्रोवाइड कराएगा, यानी कि एफोर्डेबिलिटी यानी कि एफोर्डेबिलिटी का मतलब होता है एक तरीके से कोई भी उसको क्या है इजीली तरीके से अफोर्ड कर सके।
तो अफोर्डेबिलिटी के तौर पे और उसको क्या है काफ़ी ज़्यादा क्या है अप्रिशिएट किया गया है, यानी कि इसमें सुधार, यानी कि जो हेल्थ केयर है उसको सुधारने और सेवाओं की क्षमता यानी कि स्वास्थ्य सेवाओं की क्षमता को बढ़ाने के लिए इसमें क्या है, इसके लिए उसको सराहना किया गया है। तो ये आपका क्या बन जाता है, एक हेल्थ सेक्टर का न्यूज़ बन जाता है। यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूँगा, आपको ये बताना है कि जो हेल्थ सेक्टर है वो आपको बताना है किस लिस्ट में आता है, यूनियन लिस्ट में, स्टेट लिस्ट में या कंकरेंट लिस्ट में। अगला न्यूज़ देखते हैं। देखिए ये आपका बन जाता है Banking news. ये आपका क्या बन जाता है, Banking news. देखिए अभी बात करें तो जो हमारी कंट्री का जो सेंट्रल बैंक है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उनके द्वारा इंक्रीज कर दिया गया है जो आपका यूपीआई ट्रांजैक्शंस देखने को मिलेगा, उसका जो लिमिट था यानी कि जो लिमिट है उसकी जो लिमिट पेमेंट है वो क्या है अब इंक्रीज कर दी गई है। आपको कहाँ देखने को मिलेगा, एक तो हॉस्पिटल के अंदर और एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के अंदर में, जो कि क्या था पहले एक लाख था तो एक लाख से बढ़ा करके कितना कर दिया गया है, पाँच लाख कर दिया गया है। फिर इसके अलावा अगर आप बात कर लें तो जो म्यूचुअल फंड देखने को मिलेगा, यानी कि जो आपका म्यूचुअल फंड सब्सक्रिप्शन है या सब्सक्रिप्शन हो गया आपका insurance premium, credit card payment, तो उसमें भी आपको क्या है और जो यानी कि जो क्रेडिट कार्ड है चुका क्रेडिट कार्ड के लोन चुकाने के लिए एक लाख रुपए की आपको क्या है अभी जो पेमेंट है वो आपको देखने को ट्रांजेक्शन यानी कि ट्रांजैक्शंस पेमेंट देखने को मिलेगा। अगला न्यूज़ देखते हैं। अगला जो न्यूज़ है देखिए अगर आप बात करें इंडियन फॉरेन जो एक्सचेंज रिजर्व है हमारी कंट्री में अभी जो रीच हुआ है कितना 604 मिलियन सॉरी बिलियन में आपको देखने को मिलेगा एक दिसंबर। आफ्टर नियरली चार मंथ में आपको देखने को मिलेगा। यानी कि अगर हम बात करें जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने स्थिर विदेशी जो मुद्रा रिजर्व है जिसे हम फॉरेन रिजर्व पोजीशंस कहते हैं के कारण क्या है के कारण क्या अभी जो बात कर लो कि जो वो सेल्फ कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है, यानी कि सेल्फ कॉन्फिडेंस काफ़ी ज़्यादा बढ़ाया है। और ये भी जो विदेश वित्तीय आवश्यकताओं को क्या है सहजता से पूरा कर सकते हैं, यानी कि ईजिली उसको क्या है आपको पूरा करते हुए नज़र आएगा। तो ये भी आपका क्या बन जाता है, एक Banking news ही बन जाता है। चलिए अगला न्यूज़ देखते हैं। अगला जो न्यूज़ है ये आपका बन जाता है एक इवेंट डे। देखिए हर साल हम 9 दिसंबर को इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। तो देखिए अगर आपको इस साल यानी कि 2023 का जो आपको थीम देखने को मिलेगा वो क्या देखने को मिलेगा, the UN convention against corruption act 20 और uniting the world against the corruption, ये आपको 2023 का थीम देखने को मिलेगा। फिर देखिए अगर बात करें इसमें जो एम्फेसिस किया जाएगा, यानी कि जो आपका एम्फेसिस देखने को मिलेगा अगर बात करें।
तो जो ग्लोबल कमिटमेंट यानी कि जो आपका ग्लोबल कमिटमेंट है to combating corruptions marking the twenty anniversary of the UN convention against corruptions. यानी कि अगर आप देख लो तो इससे स्पष्ट है कि जो भी भ्रष्टाचार के खिलाफ वैश्विक जो समर्पण को बढ़ावा देने का प्रयास है और जो यूएन समझौते भ्रष्टाचार के खिलाफ बीसवें साल की जयंती को चिन्हित करता है। अगला न्यूज़ देखते हैं। अब अगर बात करें तो international day of commemorations of the victims to crime of genocide, ये क्या है, हर साल हम बीस सॉरी नौ दिसंबर को ही सेलिब्रेट करते हैं। इस साल का जो आपको थीम देखने को मिलेगा और living force in world society the legacy of the 1948 conventions the prevention and punishment of the crime genocide. मतलब क्या देखिए, अगर हम बात करें जो आपको 2023 का जो थीम देखने को मिलेगा और living force in the world society देखने को मिलेगा। अगर बात करें 1948 की जो भी अपराध है, अपराध को रोकथाम और दंडित करने की जो समझौता की विरासत 9 दिसंबर को यूएन के द्वारा क्या है, जो जन हत्या यानी कि जो जेनोसाइड के जो शिकार बने थे उनकी याद करने के लिए ये हर साल हम 9 दिसंबर को इंटरनेशनल डे ऑफ कॉमे यानी कि commemorations of victims of crime of genocide day हम सेलिब्रेट करते हैं। तो ये भी आपका क्या बन जाता है, एक इंपॉर्टेंट डेट का न्यूज़ बन जाता है। कई बार होता है कि एग्जामिनर आपको एक साइड इंपॉर्टेंट डे और दूसरे साइड थीम दे देता है और उसको करेक्टली मैच करने के लिए भी पूछता है, और ऐसे कई बार एग्जाम में पूछे भी गए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगर हम सॉरी अगला जो न्यूज़ है इसमें अगर बात करें जो thirty ninth South Asia Association for Regional Cooperation है, चार्टर एक्ट डे हम क्या है हर साल 8 दिसंबर को सेलिब्रेट करते हैं। तो 1985 में अगर हम बात करें तो सार्क जो चार्टर एक्ट है वो क्या हुआ था, यानी कि कॉमेरोट आपको देखने को मिलेगा, इसमें साइनिंग हुई थी। अगर हम बात करें अफगानिस्तान के द्वारा भी रिसेंटली ज्वाइन किया गया, यानी कि अफगानिस्तान क्या है 2007 में सार्क का मेंबर बना है। अब आपको ये बताना है कि इंडिया सार्क का मेंबर किस ईयर में बना है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगर हम बात करें हमारी कंट्री के जो प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी, उनके द्वारा पार्टिसिपेट किया जा रहा है जो सेकंड एडिशन है फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी इवेंट, यानी कि हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर के द्वारा भी क्या है पार्टिसिपेटेड रहेंगे किसमें, तो जो फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी इवेंट है इन्फिनाइट फोरम 2.0 जो कि हो, होस्टेड किया जा रहा है किसके द्वारा, I F S C A और जी I F T city के द्वारा। इस इसका जो आपको थीम देखने को मिलेगा वो क्या देखने को मिलेगा, Norway centre for new age global financial service आपको क्या है इस इवेंट का, यानी कि जो इन्फिनिटी फोरम 2.0 है उसका आपको क्या देखने को मिलेगा, थीम देखने को मिलेगा। अगला न्यूज़ देखते हैं। देखिए अभी बात करें तो इंडिया का रैंक अभी सेवन्थ रैंक देखने को मिलेगा क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स के अंदर। यानी कि देखिए अभी हमारी कंट्री का सेवन्थ रैंक है किसमें, जो भी क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स है उसमें। इसमें बात करें जो शो केसिंग हाई परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है किसके लिए, जो ग्रीन हाउस गैस एमिशंस है और एनर्जी यूज के रिगार्डिंग में। अगला न्यूज़ देखते हैं। देखिए अभी हमारी कंट्री को सेलेक्ट किया गया है जो कि लीड करेगा किसके लिए, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशंस ग्रीन वो या two thousand two twenty fifty project के लिए, जो कि रिड्यूस करेगा किसको, ग्रीन हाउस गैस एमिशंस और कहाँ से, जो शिप से निकलते हैं। अगला न्यूज़ देखते हैं। अगला जो न्यूज़ है इसमें देखिए अगर बात करें मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा भी साइन किया गया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है, जिसमें कि 588.68 करोड़ किसके साथ, टेलीकम्युनिकेशंस कंसल्ट इंडिया लिमिटेड के साथ, जो कि किसके, जो कि किसके लिए होगा, डिजिटल कोस्ट गार्ड प्रोजेक्ट के अंदर में या, या डिजिटल कोस्ट गार्ड प्रोजेक्ट के लिए आपको देखने को मिलेगा। तो ये आपका क्या बन जाता है, एक तरीके से डिफेंस न्यूज़ बन जाता है। चलिए अगला न्यूज़ देखते हैं। अगला जो न्यूज़ आपको देखने को मिलेगा, हमारी कंट्री की आर्मी के द्वारा कंडक्ट किया जा रहा है top table exercise for women officers of the association of South East Asia Nations at the Manekshaw centre, कहाँ पे आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा। यानी कि हमारी सेना के द्वारा नई दिल्ली के जो माने सो सेंटर में क्या है, अभी आपको association of South East Asia Nations के साथ, यानी कि जो वुमेन ऑफिसर्स हैं उनके साथ अभी आपको जो मिलिट्री एक्सरसाइज यानी कि इंडियन आर्मी के द्वारा क्या है एक्सरसाइज कंडक्ट कराया जा रहा है। यानी कि ये समझिए कि जो टॉप एक्सरसाइज है आसियान और यानी कि आसियान वुमेन पीस कीपर के साथ अभी आपको क्या है मिलिट्री एक्सरसाइज देखने को मिलेगा। इस अलायंस की बात करते हैं, इसमें एफर्ट और एम्पावर है किसके लिए, वुमेन सिर्फ पीस मिशंस के लिए, जो कि शोकेसिंग इंडियन यानी कि commitment to global peace and gender equality. मतलब क्या है, अधिकारियों के लिए जो टेबल टॉप अभ्यास आयोजित किया जा रहा है यह महिलाओं को शांति मिशंस में सतत करने के प्रयासों के साथ साथ जिससे भारत का जो वैश्विक शांति और एजेंडा समानता के प्रति क्या है समग्र प्रदर्शित होगा इसमें। अगला न्यूज़ देखते हैं। देखिए अभी बात करें, ये आपका बन जाता है एक तरीके से स्टेट न्यूज़।
अभी देखिए, अभी यहाँ पे अब मिजोरम की बात करें तो यहाँ पे आपका क्या है, जो हमारे सेवन सिस्टर्स स्टेट है, यानी कि जो ईस्टर्न स्टेट है, वो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहेंगे। देखिए बात करें जो श्री, अगर बात करें श्री पू लालदुहोमा, अभी मिजोरम के क्या है, नए मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने अभी शपथ ली है। और वह एक पूर्व IAS अधिकारी भी रह चुके हैं और मिजोरम के छठे सीएम के रूप में वो अभी क्या है, शपथ ले रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें क्या है, नियुक्ति पर उन्हें भी यानी कि अपॉइंटमेंट पर उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट किया है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का जो हेडलाइंस न्यूज़ था, जिसमें हमने national, international, important dates, defence, जो भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से न्यूज़ थे उसको हमने डिस्कस किया। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर कर सकते हो, चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। और आज की वीडियो कंप्लीट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन कि हमारी जो वीडियो है वो कुछ पहला मतलब किस पैटर्न में पैरेलल में चल रही है। तो देखिए अगर हम बात करें वीक डे में, यानी कि मंडे से सैटरडे तक, तो इसमें हम दो बुक पैरेलल में डिस्कस कर रहे हैं। एक है NCERT, दूसरा है पॉलिटी। NCERT में हम क्लास नाइन से ट्वेल्व तक इकोनॉमिक्स डिस्कस कर रहे हैं और पॉलिटी की अगर बात करूँ तो इसमें हम एम Laxmikant अभी डिस्कस कर रहे हैं। एम Laxmikant में आपको क्या है 120 से ज़्यादा लेक्चर आपको देखने को मिल जाएंगे। NCERT में हमने नाइन्थ कंप्लीट कर लिया, अभी टेंथ डिस्कस कर रहे हैं। टेंथ में आपका हमने चैप्टर थर्ड डिस्कस कर लिया है जो कि था आपका मनी एंड क्रेडिट, और हम डिस्कस करेंगे चैप्टर फोर। उससे पहले हम एम Laxmikant का जो चैप्टर थर्टी सिक्स है special province for some state, उसको डिस्कस करेंगे। जब हमारा चैप्टर थर्टी सिक्स कंप्लीट हो जाएगा तब हम इकोनॉमिक्स का चैप्टर फोर डिस्कस कर लेंगे, तो आपका क्लास टेंथ की भी इकोनॉमिक्स कंप्लीट हो जाएगी। और एक चीज़ और, क्लास सिक्स से लेकर के क्लास ट्वेल्व तक की आपकी जो Political Science है NCERT की, वो आपकी क्या है, कंप्लीट हो चुकी है। प्लेलिस्ट में वो सारे वीडियो अपलोडेड है, प्लेलिस्ट में जाकर के आप देख सकते हैं, उन सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और अगर हम वीक वीकेंड की बात करें तो इसमें हम एमसीक्यू क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं एक टेस्ट की तरह से। इसमें वो क्वेश्चन होते हैं जो कि already previous sorry previous year questions होते हैं, जो कि पिछले साल यानी कि जिसमें हम 1995 से लेकर के 2021 तक के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जो कि ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं, जो कि हमारा यूनिट वाइज डिवाइडेड है। हिस्ट्री हमने कंप्लीट कर लिया है जो हमारा फर्स्ट यूनिट था। हिस्ट्री में हमने ancient, medieval, modern and Indian national movement हमने कंप्लीट कर लिया है। अभी हम पॉलिटी डिस्कस कर रहे हैं। पॉलिटी भी आपकी आप कुछ ही दिनों में ख़त्म हो जाएगी, आ, कुछ ही वीक में।
तो उसके बाद हम जियोग्राफी स्टार्ट करेंगे, तो इस तरीके से चलता जाएगा। जियोग्राफी खत्म होने के बाद हम इकोनॉमिक्स स्टार्ट करेंगे। तो इस तरीके से हमारा यूनिट बाय यूनिट एक टेस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। यदि आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल मिलेगा। वीडियो के रिगार्डिंग में कोई भी सजेशन देना है, कमेंट बॉक्स ओपन है, आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching friend, take care, जय हिंद।